नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों केशे हैं आप शबी उम्मिद करते हैं कि बगवान भोले नाथ कि शुरुबाशे आप शबी बहुत अच्छे होंगे दोसों आप शबी को बता दी कि जीना है तो एशे जी हो कि दुश्मन को भी लगे कि वह क्या नशीब आई है जिए दोसों और वह नशीब अब आपके पाश आने वाला है जिए दोसों और अगर यह नशीब चला गया तो दोसों जिए उनकाल में आप हमेशा आप शूच करेंगे जिए दोसों आप शेबी को बता दी कि दोसों हाल ही में अब शुक्र का गोचर होने वाले हैं जिनसे दोसों आप शेबी के जिए उनकाल में तावर तूर लाब के मोगे खुलने वाले हैं जिए दोसों और यह शमय आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है कौनशे कारे आप के लिए भागे चाले होंगी कोणकोण छेत्रों में आपको विश्यज शावधनी रगने होंगी ताकि दोसुं यह शमय जो भी श्वलता आपके हाथ आई वह बिलकुल यह आपके हाथ से ना चुट पाए जी है गया दोसुं और आपके जिवन में जो भी कुछे आप चाहते ह जो भी शपलताएं चाहते हैं जो भी वड़ी वड़ी काम्यावी चाहते हैं दोस्तों वे शबी आपको मिल जाए जै दोस्तों इसलिए दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि आज की इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिशना करें और दोस्तों शुरू से लेकर अंज तक बिल का शिरवाद हाब शिवी को अबन प्राब्ट होने वाला है। ज्यादोस davon और शियूम्य आप Shapai को Bundes body को इसा को मत कि खेंड़ा यहाई को कि मातालक्ष्मी हर किसी के जूनकाल में प्रेशन नहीं होती है। ज्यादोस और जिनके भी जुनकाल में माता लक्षमी एक बार प्रिशन हो जाती है तो दोस्वों उनकी जुनकाल से शुमी बरकार की आर्थिक तंग्यां खत्म कर देती है क्यों दोस्वों माता लक्षमी श्वक्च देवी हैं शाप शुत्रे सच्चे शर्धा के वाशी हैं दोस्तों जिनके भी दिन में सच्चा शर्धा माता के प्रति होता है जो भी माता को हमेशा हर घड़ी याद करते हैं। दोस्तों उनके जुनकाल में माता की किरफा हमेशा प्रश्टी रहती है। और दोस्तों आपके विजिनकाल में पिछले कई शमेशे आर्थिक तंगिया चरही है बहुत शारी मुश्वतों का आप शामना कर रहे हैं लेकिन दोस्तों निशबी के बावजूत आपके अंदर जो सच्ची भक्ती है शच्ची शर्दा है और मन में जो विश्वाश माता की प्रति दोस्तों वही है जो आपके हातों से श्वक्ष कर्म करवाता है और दोस्तों उनका फल तो आपको मिलना निशित है और अब आपको मिलने वाला है जब शुक्र का गोचर अगले तीन से चार दनों के अंदर हो ही जाएगा तो दोस्तों इस वीडियो में जानेंगे हम पूरी विस्तारशी शाथी बात करेंगे माता लक्षमी की जय जरू लिखेगा दोस्तों माता लक्षमी की अशिम किरपाप शभी को शदेव प्राप्त होगी और जुनकाल में कभी भी आर्तित तंगें आपको घेर नहीं पाएंगी जया दोस्तों तो आई दोस्तों बात करते हैं शुरुवात करते हैं भगवान शुरी किष्ण के एक बहुत अच्छी ग्यान से दोस्तों हम आप शभी को बता दें कि भगवान शुरी किष्ण कहते हैं कि जो भी भक्त अपने जुरुकाल में कुछ भी हो जाए कितनी भी बड़ी परिशानी क क्यों ना कर रहा हूं अगर मुझे याद कर लेता है तो उसकारी का भीजयता उसी शमय बन जाता है और मेरे इन बातों पर यकिन नहीं को जिनको मुझे पर सच्चा विश्वास होगा जैंको दोस्तों बगवान श्री किष्ण का या ग्यान यह बात अगर आपको सच्चा लग हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा शलाइक जरूर करें और इनके लिए कमेंड बॉक्स में लिख दें जैई श्रीकिष्णा राधे राधे तो आई दोस्तों बेशी के इशाल बात करते कि आने वाले तीन शेच चार दिनों के अंतर जब शुक्र का गोशर होगा तो आप को बदा दें कि दोस्तों जो भी लोग कारिशत में कारिवनित हैं उनको बदनती तो मिलना निशित है शादि जो भी लोग के पेशे पिछले शमय से अटके पड़े थे या पिर यह शेक कारिय जो बाहधा की वज़े रुग गए थी दोस्तों उन शबी कारियों में अब अब आपको जो है मोका मिलने वाले हैं लाप के नए रास्ते खुनने वाले हैं वहारी मुनाफ़ा अब आपको मिलेगा प्रंत दोस्तों यह में आपको कौन सी विश्य बातों का ध्यान रखना है दोस्तों हम आप शिव को बिता दी कि पिछले श्यमय में आपके जुनकाल म करें दोस्तों सोच शमज कर किजिएगा दोस्तों बिना जाने बिना शमजे किसी पर भी यश्य में आप भरशा बिल्कुल भी मत किजिएगा कि दोस्तों अच्छे विश्वासी लोग की आज के दोर में धोकी देते ही तो दोस्तों इने श्यवी बातों का आपको ध्यान वाली है और श्रास्त में आपको बहुत अच्छा परिवर्तन महश्र होगा जी आ दोस्तों आपको बदा दें कि जो भी विद्यारती वर्ग्यें हैं जोने परिट्चा को लेगर बहुत रहें चिंताएं होती थे जिन्हें पढ़ाई को लिगर बहुत रहें अंकूश्याओं क माता लक्षमी चाली मंद्री में जरूर बोलेगा को जए माता दीज बोलेगा दोस्वों माता शंकट हरनी दुख हरनी आपके शारी शंकटों को हरेंगी शारी कश्टों को हरेंगी और आपके जुटने कारणाम ही नहीं ले रहा था दोस्तों अब वह शमय शाई भी देरे देरे खत्म होने वाली हैं कि दोस्तों सुक्र का गोचर होने शी आप शबी के जुनकाल में लाब के मोगी खुलेंगे शादे शाद आपको बता दें कि दोस्तों ये शमय शनी का भी परभाव आने वाले तीन दिरों के बाद आप शबी होने की अवश्रक्ता नहीं है बिशाल से बिशाल कारी भी अब आपके बनेंगे लेकिन धहरी का दामन आपको ठामे रखना है कि दोस्तों जहां पर शबर होता है वहां फल बहुत ही मेठा होता है यह शाह भगवान श्रीकिश नहीं भी कहा है और दोस्तों कुछ ऐसे ही कटना है आप शिवी के जुनकाल में आने वाले तीन से चार दिनों के अंदर होने वाले ही जया दोस्तों आप शिवी को बता दें कि जुनकाल में अब आपके लाब के मुझे खुलेंगे इस प्रकार खुलेंगे कि दोस्तों लोग भी कहेंगे कि वहां क्या किश्मत है नशीब हो करना ना भूले धन्यवाद आपका दिन शुग रहे